Hello everyone, welcome back to Organize Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास सेवन के लिए जो प्रैक्टिकल है और वो प्रैक्टिकल बेस्ड है आपका पावर पॉइंट पे, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपको फ़ोन में कोई भी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनानी है तो आज जो प्रैक्टिकल देखेंगे वो हम सबसे पहले देखेंगे सबसे बेसिक कि एक स्लाइड हम कैसे डिज़ाइन करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए आपको जो सबसे पहली ऐप की रिक्वायरमेंट है वो है माइक्रोसॉफ्ट 365 ऑफिस। वो क्या कर सकते हो आप अपने फ़ोन या टैब के प्ले स्टोर में जाएंगे, वहाँ पर आपको सर्च बॉक्स में ये जो माइक्रोसॉफ्ट 365 है इसको आपको टाइप करना है, ठीक है। तो जैसे हमने यहाँ पे जो है ये माइक्रोसॉफ्ट 365 यहाँ पे हम टाइप करेंगे, 365 ऑफिस, ठीक है। उसके बाद हमें सर्च बार पर जो है क्लिक करना है। तो देखो जैसे ही सर्च बार पे क्लिक किया, ये हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट 365 ऑफिस ये वाली ऐप आपको नज़र आ रही होगी। तो क्योंकि मेरे जो फ़ोन है उसमें ये ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो इसलिए इस पर ओपन का बटन नज़र आ रहा है। अगर आपके पास इंस्टॉल्ड नहीं है तो इस टाइप का ये इंस्टॉल का बटन आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा, तो आपको उस पर क्लिक करना है और ये ऐप आपके फ़ोन में या टैब में इंस्टॉल हो जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे ये इंस्टॉल हो जाएगी आपके फ़ोन में कुछ इस टाइप का लोगो आपको नज़र आएगा जो कि होगा आपकी इस वाली ऐप का, माइक्रोसॉफ्ट 365 ऑफिस ऐप का। तो आपको उस लोगो पे क्लिक करना है। जैसे ही आप उस लोगो पे क्लिक करेंगे आपके पास इस टाइप से ये जो है होम पेज ओपन होकर आ जाएगा इस ऐप का। उसके बाद आपको किस पे क्लिक करना है, ये जो क्रिएट ऑप्शन है इस पे आप क्लिक करेंगे। तो जैसे हमने क्रिएट पे क्लिक किया, अब हमें क्योंकि प्रेजेंटेशन बनानी है तो उसके लिए हमने ये पावर पॉइंट जो ऑप्शन है इस पे हम जो है क्लिक कर देंगे। ये जो पावर पॉइंट ऑप्शन है इस पे हमें क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे ही हमने इस पर क्लिक किया, यहाँ पे सेकंड नंबर पे ये ब्लैंक प्रेजेंटेशन का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा आपको, आपको इस पर क्लिक करना है। तो हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही हम ब्लैंक प्रेजेंटेशन पे क्लिक करेंगे हमारे पास एक ब्लैंक जो खाली प्रेजेंटेशन है वो आपको स्क्रीन पर नज़र आ जाएगी, जिसमें सबसे पहली स्लाइड ये जो है आपको दिख रही होगी, ये वाली है, ये टाइटल स्लाइड बोलते हैं, ये सब टाइटल स्लाइड होती है, ठीक है। आज हम इस स्लाइड को डिज़ाइन करना सीखेंगे। तो इस स्लाइड को जो है आप यहाँ पर जाकर इसका ये लेआउट है इसको यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ये लेआउट का ऑप्शन है यहाँ से, ठीक है। तो अगर हम इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पे देखो अलग अलग ये टाइटल स्लाइड के title and content section, header to content comparison, title only, blank, content with कंटेंट की स्लाइड या पिक्चर की स्लाइड, तो इस तरीके से। तो हम जो है ये वाली या ये वाली कोई भी आप जो है स्लाइड ले सकते हैं। तो मान लीजिए हम ये सेकंड वाली टाइटल एंड कंटेंट वाली स्लाइड जो है इस पर हम क्लिक कर लेते हैं, तो ये अब हमारे पास स्लाइड आ जाएगी। तो यहाँ पे हम टाइटल ऐड कर लेंगे अपना, यहाँ पे हम अपना सब टाइटल ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो टाइटल ऐड करने के लिए हम इस पर डबल टैप करेंगे, यानी कि दो बार क्लिक करेंगे ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं, जैसे मान लो हमें जो प्रेजेंटेशन बनानी है वो बनानी है टॉपिक पे, कंप्यूटर टॉपिक पे, तो C O M P U T E R, ये हमने इसका टॉपिक जो है वो ऐड कर दिया है इस तरीके से। यहाँ पे हम सब टाइटल ऐड कर सकते हैं, उसके लिए भी हम क्या कर सकते हैं, देखो ये बुलेट पॉइंट आ रहा है, इसको हम डिलीट करके यहाँ पे आप जो भी इस प्रेजेंटेशन को बना रहा है वो अपना नाम लिख सकता है वो बच्चा। तो जैसे बाय मान लीजिए यहाँ पे लिखा भव्या नाम है अगर किसी बच्चे का, और आप उसके बाद एंटर प्रेस करके इसको थोड़ा सा स्पेस देकर यहाँ पर ला सकते हैं, अपनी क्लास का नाम लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए सेवेंथ ए सेक्शन है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप इसको लिख सकते हैं सब टाइटल को। ये देखो ये अब हमारे पास हो गया टाइटल, यहाँ पे ये टाइटल हो गया और ये सब टाइटल हो गया। आप चाहो तो इसको थोड़ा छोटा करके लिख सकते हो, यहाँ पे इस बॉक्स को थोड़ा सा छोटा कर सकते हैं आप, ठीक है। अब देखो आपको अगर इसको ये यहाँ पे आपको ने टाइटल है, टाइटल को पहले सेलेक्ट कर लो अगर आपको इसमें कोई भी चेंजेस करने हैं तो। इस पर हमने डबल क्लिक ऐसे किया, उसके बाद हम यहाँ पे गए, यहाँ से अगर इसको बोल्ड करना है तो आप बी पे क्लिक कर सकते हैं। इसका अगर आपको साइज़ इंक्रीज़ करना है तो देखो जैसे 44 शो कर रहा है, आपको 48 करना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं इसको। और चेंजेस करने हैं तो आप यहीं पे जा सकते हैं। और इसके बाद देखिए यहाँ पे इस पे और क्लिक करेंगे तो अगर आपको यहाँ से इसका ये फ़ॉन्ट का स्टाइल भी चेंज करना है तो ये भी आप चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए आपको ये वाला चाहिए है ये, तो इससे ये चेंज हो जाएगा। उसके अलावा अगर आपको कलर चेंज करना है, जैसे ये अभी ब्लैक कलर शो हो रहा है, यहाँ से आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको जो है इसको थोड़ा मिडल में लेकर आना है तो यहाँ से इस पर क्लिक करके यहाँ पे इसको कर दिया तो ये बीच में आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से जो आप इसमें ये चेंजेस कर सकते हैं। तो कलर वगैरह आप अपने अकॉर्डिंगली ले सकते हैं। सिमिलरली इस वाले को अगर हम देखें, इसकी बात करें, अगर हम इसको ऐसे ड्रैग करके आप थोड़ा सा इधर नीचे लेकर आ सकते हैं तो इस पर भी आप सेम, अगर आपको ये थोड़ा इटैलिक में चाहिए तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं सेलेक्ट करके। आपको इसका टेक्स्ट थोड़ा बड़ा चाहिए है तो आप इसको 28 जैसे ये शो कर रहा है तो यहाँ से आप 32 इसको कर सकते हैं। अगेन यहाँ से अगर कलर आपको चेंज करना है, मान लीजिए अभी आपको कलर चाहिए है ये वाला कलर, तो आप इसको कलर को भी चेंज कर सकते हो। यहाँ पे जाके आप इसको भी मिडल में ला सकते हो, दोबारा यहाँ से भी आप उसको मिडल में ऐसे चेंज कर सकते हो, ठीक है।
तो ये जो है आपकी टाइटल स्लाइड, आप इसको ऐसे सेलेक्ट करके यहाँ अगर राइट कॉर्नर में लाना है, यहाँ राइट कॉर्नर में ड्रैग करके ला सकते हो, लेफ़्ट में रखना है लेफ़्ट में ड्रैग कर सकते हो, मिडल में रखना है मिडल में कर सकते हो, या फिर यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये फर्स्ट स्लाइड आप बना सकते हो। अगर आपको अभी भी छोटा लग रहा है अपना जो टाइटल है तो इसको ऐसे पहले ड्रैग करके थोड़ा सा मिडल में ला सकते हो, फिर इस पर ऐसे क्लिक कर सकते हो, नहीं तो आप सिंपल यहाँ पे अगर मिडल में क्लिक करोगे ये पूरा सेलेक्टेड रहेगा, तो आप यहाँ से जो है इसका साइज़ और ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हो। मान लीजिए आपको 54 करना है, ठीक है, 54 भी अगर आपको छोटा लग रहा है तो आप इसको 72 भी कर सकते हैं। तो ये थोड़ा देखो इस तरीके से बड़ा हो जाएगा। तो ये आप इस तरीके से स्लाइड्स को डिज़ाइन कर सकते हो। सबसे पहले तो ये काम, तो ये थी हमारी टाइटल स्लाइड जिसमें हमने फर्स्ट स्लाइड जिस, जिसको हमने डिज़ाइन करना सीखा, कैसे हम एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन लेके उसका लेआउट चेंज कर सकते हैं स्लाइड का, कैसे उसका साइज़ चेंज कर सकते हैं टेक्स्ट का, कैसे कलर चेंज कर सकते हैं, ये सब हमने सीखा, कैसे उसको सेंटर में ला सकते हैं, ये सब हमने सीखा। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, यहाँ फाइल में जाएंगे आप, यहाँ सेव एज पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको ऑप्शंस नज़र आ रहे होंगे बहुत सारे, जहाँ भी आपको डिवाइस में अपने में सेव करना है। तो मान लो आपको सेव करना है ये दिस डिवाइस में, तो यहाँ पे आपको दिस डिवाइस पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे फिर फर्दर ऑप्शन आ रहे हैं, डॉक्यूमेंट्स में करना है, डाउनलोड में करना है, स्टोरेज में करना है। तो मान लो आपको डॉक्यूमेंट्स में करना है तो यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक कर सकते हो। फिर ये नाम आपको देखो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे प्रेजेंटेशन नाम शो हो रहा होगा, तो अगर आपको ये नाम चेंज करना है तो आप इस पर डिलीट करके जो है ऐसे बैक करके आप इसको अपने नाम से सेव कर सकते हो। जैसे मान लीजिए भव्या नाम से आपको करना है तो भव्या, और देखो ये इसकी जो है ये dot P P T X, ये इसकी एक्सटेंशन होती है। आ, हमारी कोई भी प्रेजेंटेशन फाइल होती है, Powerpoint वाली फाइल, उनकी जो एक्सटेंशन होती है वो होती है dot P P T X, इस तरीके से, ठीक है। और फिर आप जो है इस पे सेव पे आप क्लिक कर देंगे, तो सेव पे आप क्लिक करोगे तो आपकी जो ये प्रेजेंटेशन है वो सेव हो जाएगी, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पे आप टाइटल बार में भी देख सकते हो, यहाँ पे आपकी जो प्रेजेंटेशन है उसका नाम भव्या नाम से शो हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम स्लाइड्स को डिज़ाइन कर सकते हैं। अगर आपके पास कंप्यूटर अवेलेबल नहीं है तो अगर आपको फ़ोन में या टैब में डिज़ाइन करनी है कोई भी स्लाइड या प्रेजेंटेशन बनानी है तो उसके लिए एक एक स्लाइड, एक पर्टिकुलर स्लाइड कैसे डिज़ाइन करते हैं वो हमने सीखा इसमें, ठीक है। तो आशा है कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।